आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि टेस्ट बड्स कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। अब टेस्ट बड होते क्या है? ये हमारे टंग के साथ एसोसिएटेड सेंसरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे हमें नाम से ही पता लग रहा है, टेस्ट को परसीव करने में, या हम कह सकते हैं गस्टेटरी रिसेप्शन में काम आने वाले ये हमारे सेंसरी स्ट्रक्चर है। और ये हम जानते हैं कि टेस्टिंग में टंग हमारे काम आती है, तो टंग हम कह सकते हैं हमारे माउथ में मिलने वाला या हमारे बकल कैविटी में प्रेजेंट ये एक मस्कुलर टाइप का स्ट्रक्चर है और पूरी तरह से वॉलंटरी होता है ये, क्योंकि अपनी कॉन्शियस एफर्ट से यानी अपनी मर्जी के हिसाब से हम अपनी टंग को चला सकते हैं। तो देखा जाता है कि इस टंग का जो डोर्सल सरफेस है, यानी ऊपर का जो इसका सरफेस है, उस पर हमें छोटी-छोटी सी प्रोजेक्शंस दिखाई देती हैं। प्रोजेक्शंस मतलब उसमें से प्रोट्रूड कर रहे होते हैं या छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स निकल रहे होते हैं। इन्हीं को हम टंग के पैपिले कहते हैं। तो पैपिले भी फर्दर कई तरह के होते हैं। हम देखते हैं कि चार तरह के पैपिले हमें अपने टंग के ऊपर मिल जाते हैं। एक होते हैं हमारे फिलीफॉर्म पैपिले, इसके बाद हमारी टंग पे फंजीफॉर्म, फोलिएट और सरकमवेलेट पैपिले भी होते हैं। लेकिन इन चारों में से देखा जाता है कि हालांकि सबसे लार्ज नंबर में हमारे फिलीफॉर्म पैपिले होते हैं, सबसे ज़्यादा न्यूमरस होते हैं, लेकिन इनमें हमें टेस्ट बड नहीं मिलती। फिलीफॉर्म पैपिले का बस काम होता है हमारे टंग का सरफेस एरिया बढ़ाना, यानी फ्रिक्शन बढ़ा देना इस पे, और बाकी तीनों टाइप के हमारे जो पैपिले हैं वो टेस्ट बड्स के साथ एसोसिएटेड होंगे, जो कि टेस्ट को परसीव करने में गस्टेटरी रिसेप्शन में हमारे काम आएंगे। तो क्या कह सकते हैं हम दिए गए ऑप्शंस में से? ऑप्शन ए सही है, टेस्ट बड्स हमारे टंग के अपर सरफेस पे यानी डोर्सल सरफेस पे मिलने वाले छोटे-छोटे प्रोजेक्शन हैं, जो कि एक तरह का सेंसरी स्ट्रक्चर है, टेस्ट करने में हमारे काम आते हैं। बाकी ऑप्शन सारे ही गलत हैं, क्योंकि दूसरे में लिखा है टंग का लोअर सरफेस, ये तो हम जानते ही हैं कि जो पैपिले इन टेस्ट बड्स को बेयर करते हैं वो हमारी टंग के ऊपर के सरफेस पे, नीचे की तरफ नहीं होते। फिर इसमें लिखा है दोनों सरफेस, ये भी बात गलत हो गई, और बिहाइंड द टंग भी यहाँ गलत है। सही आंसर सिर्फ ऑप्शन ए हो सकता है। हमारी टंग का जो ऊपर का या डोर्सल सरफेस होता है उस पर पैपिले नाम के प्रोजेक्शंस होते हैं और यही टेस्ट बड्स को बेयर करते हैं।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।